Welcome back students. इस ट्यूटोरियल में हमने ये समझना है कि C language है क्या, किसने बनाई, कब बनाई, क्या रीज़न था C को बनाने का। और एक बात मैं आपको बताऊं, कोई भी आप लैंग्वेज अपने करियर में सीखें, उसके बीच में उसके जो पीछे थोड़ी सी उसकी हिस्ट्री है वो जाननी बहुत ज़रूरी है। उसका रीज़न ये है कि वो आपको उस लैंग्वेज के बहुत क्लोज लेके आती है। तो let us सी कि C को क्यों इन्वेंट किया। 1972, this is the year when the C language was built. तो आज मैं आपको लिख के नोट्स देती हूँ इसके। 1972 ईयर में C language को इन्वेंट किया गया था। इसका इन्वेंशन मिस्टर डेनिस रिची ने क्रिएट किया है इस लैंग्वेज को, और ये लैंग्वेज बेल टेलीफोन लेबोरेटरी में बनाई गई है। इस लेबोरेटरी में इसका इन्वेंशन हुआ है। और इस लैंग्वेज को मेन क्यों बनाया गया था, मिस्टर डेनिस रिची ने इस लैंग्वेज को क्यों बनाया? उसने इन उन्होंने इसलिए बनाया बिकॉज उनको एक यूनिक्स का ऑपरेटिंग सिस्टम रेडी करना था। ये जो C language है ये एक सक्सेसर है। सक्सेसर मीन्स कि इससे पहले एक लैंग्वेज का इन्वेंशन हो रहा था, उस लैंग्वेज का नाम था बी। तो ये जो लैंग्वेज बी है ये 1970 में डेवलप हो रही थी एंड C language जो है वो इसका सक्सेसर है। And you will be glad to know कि अमेरिकन नेशनल स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन ने 1988 में इसको ऑथराइज किया। C एक जनरल पर्पस लैंग्वेज है और आपको बढ़िया से बढ़िया एप्लीकेशंस बनाने में हेल्प करती है। आपने C के साथ साथ एक C++ language का भी नाम सुना होगा, है ना। हमको ये समझना है आज कि उस लैंग्वेज C जो हम अभी इसके पढ़ रहे हैं उसके बीच में और C++ में क्या डिफरेंस है। कई स्टूडेंट्स को ये भी लगता है कि C, C++ एक ही लैंग्वेज है, बिल्कुल भी नहीं। C और C++ में बहुत डिफरेंस है और इस चीज़ को हमने अभी समझना है। तो इस चीज़ को समझने के लिए हम लोग एक बड़ा सिंपल से तरीके से एक डायग्राम बनाते हैं और उस डायग्राम में हम एक तरफ C language लिखते हैं और एक तरफ हम अपनी C++ language, जिसके ऊपर आप और अगले आने वाले ट्यूटोरियल्स में देखेंगे C++ के ट्यूटोरियल्स को। अभी हम इनके बीच में एक छोटा सा डिफरेंस समझते हैं और बड़े ही एक प्रैक्टिकल वे में समझते हैं। इस प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस को, इस एग्जाम्पल को समझने के लिए मैं आपको सबको अपने साथ फ्लोरिडा यूएसए लेके चलती हूँ थोड़ी देर के लिए। Let us से फ्लोरिडा में यूएस में हम एक प्रोजेक्ट हैंडल कर रहे हैं और हम किस कंपनी के लिए हैंडल कर रहे हैं? नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एजेंसी के लिए एक प्रोडक्ट हम बना रहे हैं। और हमारा सबका मिशन क्या है कि हमने एक स्पेस शटल को लॉन्च करना है। कहाँ करना है? मार्स में। उस स्पेस शटल को मार्स में लॉन्च करना है और उसके पीछे हमें एक कोड लिखना है जो कि उसके हार्डवेयर के साथ जुड़कर हमारी शटल को लॉन्च करेगा। लेट्स से ये हमारा एक मिशन है। पचास से साठ डेवलपर्स मिलकर इस प्रोजेक्ट को बना रहे हैं, ठीक है। और इस केस में जो कोड की सिक्योरिटी है वो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इतनी इंपॉर्टेंट है कि मान लो मैंने बहुत सारे मैथमेटिशियंस के साथ बैठकर एक वेलोसिटी का वैल्यू निकाला है जो है लेट्स से 8314.5, एक बहुत रैंडम सी नंबर मैंने लिखा है। इस नंबर से लेट्स से हमने डिसाइड किया है कि हमें हमारी जो शटल की इनिशियल इग्निशन स्पीड होगी वो इससे लॉन्च होगी। जो भी आप ये वीडियो ट्यूटोरियल मेरे साथ देख रहे हैं, मैं, मुझे बहुत पूरा कॉन्फिडेंस है कि आप ये मानोगे कि ये जो डेटा है ये बहुत इंपॉर्टेंट डेटा है। आप इस डेटा को चेंज नहीं करना चाहोगे। क्यों करोगे? अगर चेंज चेंज करोगे भी तो आप क्या देखोगे, मिशन हमारा फेल हो जाएगा। आप लोगों ने बहुत सारी इंग्लिश मूवीज भी देखी होंगी जिसमें जो बैड गाइज होते हैं, जो विलन्स होते हैं, वो क्या करते हैं, डेटा को हैक करने की कोशिश करते हैं, डेटा को पकड़ने की कोशिश करते हैं और मिशन को फेल करने की कोशिश करते हैं। अब आते हैं C और C plus plus के बीच में डिफरेंस का। ये जो मेरा पूरा का पूरा मैंने आपको फ्लोरिडा का एग्जाम्पल दिया, एक नासा का शटल का दिया, इवन इफ 50 डेवलपर्स, 50 डेवलपर्स मिलकर एक ही प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, तो मान लो अगर ये मैंने वेलोसिटी का जो वैल्यू है अपने प्रोग्राम में लिखा है और लेट्स से मोहन और रोहन दोनों मेरे साथ ये प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, मैं इसको बहुत ही इजीली हाइड कर सकती हूँ even if from the same developers. उसका रीज़न क्या है, मोहन और Rohan can do some accidental damage. Deliberately वो इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, डेलिबरेटली उनको इस पे कोई डैमेज नहीं करना होगा, बट हो सकता है कि एक्सीडेंटली वो आकर इस वेरिएबल को एक्सेस करे, इस वैल्यू को एक्सेस करे और इसमें कुछ चेंजेस कर दें गलती से, या फिर इस प्रोजेक्ट को फेल करने के लिए किसी हैकर से बचाने के लिए भी मुझे इस कोड को हाइड करना होगा। तो अगर आप मेरे से ये पूछते हैं कि कोई ऐसी दो ब्रॉड कैटेगरीज बताओ जिसमें हम दुनिया की आईटी की सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को डिवाइड कर सकते हैं, तो मेरे पास उसका एक आंसर है। और वो दो मेन कैटेगरीज हमारे पास आती हैं, एक तो स्ट्रक्चर्ड और दूसरी अप्रोच हमारे पास आती है Object-oriented approach. ये दो अप्रोचेस हैं जिसमें हम सारी अपनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को डिवाइड कर सकते हैं। अब आते हैं स्ट्रक्चर्ड। स्ट्रक्चर्ड का एक एग्जाम्पल, स्ट्रक्चर्ड बोल सकते हैं, कई बुक्स आप जब पढ़ते हैं उसमें वर्ड होता है Procedural, आपने बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना, it is one and the same thing. Structured या Procedural लैंग्वेज, उसका एग्जाम्पल है हमारी लैंग्वेज C, जिस पे हम ये ट्यूटोरियल समझ रहे हैं।
और C++ जो लैंग्वेज है वो मेरी एक Object-oriented Language है। और जो डेटा का सिक्योरिटी का मैंने आपको एग्जाम्पल दिया वो इजीली अवेलेबल है आपकी C++ language में। तो अगर हम लोग C++ language use करके नासा के प्रोजेक्ट को कंप्लीट करते हैं, नेशनल एरोनॉटिक्स स्पेस एजेंसी में जाकर उनका प्रोजेक्ट बनाते हैं, तो हम अपने डेटा को बहुत सिक्योर कर सकते हैं। और वो कैसे? क्योंकि C++ में और या जो भी कोई भी हमारी Object-oriented Languages है, आपने जावा का नाम सुना होगा, है ना, पाइथन का नाम सुना होगा, ये सब Object-oriented Languages हैं। इन Object-oriented Languages में ना कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं हमारे पास, जैसे क्लासेस, कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जैसे ऑब्जेक्ट्स। डू नॉट वरी, अगर आपने ये वर्ड्स पहली बार सुने हैं, डिफिकल्ट वर्ड्स हैं, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग ये सब कवर करने वाले हैं। सो क्लासेस, ऑब्जेक्ट्स, एनकैप्सुलेशन, फिर ओवरराइडिंग, ओवरलोडिंग, इनहेरिटेंस, ये कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐसे हैं जो आपने कभी बुक में पढ़े होंगे या कहीं-कहीं से सुने होंगे। तो ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स मेरे C++ language में हैं जो C में नहीं है। ये एक सबसे बड़ा डिफरेंस है डेटा सिक्योरिटी का। अब आते हैं नेक-, नेक्स्ट पर्टिकुलर डिफरेंस का। अगर मुझे एक मशीन लेवल पे जाकर कोडिंग करनी है और मुझे मशीन के मदरबोर्ड के कोडिंग प्रोग्राम्स बनाने हैं, तो C जो लैंग्वेज है वो बहुत ईजिली इन सबको कर सकती है, because it is very close to the hardware. तो नेक्स्ट डिफरेंस क्या है इन दोनों लैंग्वेजेस के बीच में कि जो C language है वो बहुत क्लोज है हार्डवेयर के, and it can really help you to do lot of motherboard level programming. ये दो मेन डिफरेंसेस हैं इन लैंग्वेजेस के बीच में। अब क्रिएशन के, आ, से अगर हम समझते हैं तो C language मिस्टर डेनिस रिची ने बनाई, ये हमने देखा अभी पिछली स्लाइड में। और C++ का जो लैंग्वेज का जो क्रिएशन था that was created by mister Bjarne. Mister Bjarne Stroustrup is the full name. इन्होंने ये लैंग्वेज को बनाया। इस वीडियो ट्यूटोरियल के एंड में एक कंक्लूजन देते हैं हम इस ट्यूटोरियल का, और वो ये हमने इसमें ये सीखा कि जो लैंग्वेज C है इसका जो इन्वेंशन था वो 1972 में हुआ। Dennis Ritchie at Bell Telephone Laboratories में इसको बनाया गया और मेजरली इसको यूनिक्स के ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करने के लिए बनाया गया। ये एक बी लैंग्वेज का सक्सेसर है जो 1970 में बनना शुरू हुआ और 1988 में एनसाई ने इसको ऑथराइज किया। हमने ये भी सीखा कि जो लैंग्वेज C और जो C++ है उनके बीच में मेन डिफरेंस क्या है कि जो मेरी लैंग्वेज C है वो स्ट्रक्चर्ड है, Procedural है, वो कुछ स्ट्रक्चर्स पे चलती है, कुछ प्रोसीजर्स पे चलती है। बट Object-oriented Language है मेरी C++, जो कि डेटा सिक्योरिटी को बहुत ज़्यादा ध्यान में रखकर काम करती है।
C plus plus language data security को क्यों कर सकती है? क्योंकि उसके अंदर कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, जैसे कि क्लासेस है, ऑब्जेक्ट्स है, एनकैप्सुलेशन है, ओवरराइडिंग, ओवरलोडिंग, इनहेरिटेंस, ये कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं C plus plus में जो आपकी C language में नहीं हैं। तो अगर इन कॉन्सेप्ट्स को आपको समझना है, आप मेरे साथ ट्यून रहिए, क्योंकि हम आने वाले वीडियो ट्यूटोरियल्स में C plus plus भी समझेंगे। दूसरा मेन डिफरेंस हमारा C और C++ में है कि ये जो C language है ये बहुत हार्डवेयर के क्लोज है। तो आपको कभी भी मदर लेवल, मदरबोर्ड के लेवल पे जाके कोडिंग करनी है या कोई ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना है या कोई नेटवर्क सिस्टम डिज़ाइन करना है, उसके लिए हमारी जो C language है वो बहुत पावरफुल है। I hope इस ट्यूटोरियल में मेरे साथ आपको बिल्कुल क्लियर है कि C क्यों बनाई और C और C++ में क्या डिफरेंस है। इसी तरह मेरे साथ ट्यून रहिए, क्योंकि अगले ट्यूटोरियल में हमने C का एक बहुत बेसिक से प्रोग्राम से स्टार्ट करना है और हमें देखना है कि C की कोडिंग कैसे होती है। Stay tuned, take care, bye bye.